ने तो अपना काम कर दिया, उन्होंने पीएम मोदी को वो सपोर्ट दे दिया जो उन्हें इस वक्त चाहिए, लेकिन इसके बदले में bjp से उन्हें क्या चाहिए, इसकी एक लिस्ट हर सहयोगी मन ही मन तैयार करके बैठा है, क्योंकि उन्होंने अपना काम कर दिया और अब बारी bjp की है कि bjp उन्हें कितना कुछ दे पाएगी और किस हद तक उनकी डिमांड पूरी कर पाएगी। कल एनडीए की मीटिंग हुई थी, आज एनडीए की पार्टियों ने अपनी अलग अलग मीटिंग की। जैसे Chandrababu नायडू ने आज अपने नेताओं के साथ, अपने सांसदों के साथ एक मीटिंग की, एकनाथ शिंदे ने अपने सांसदों के साथ मीटिंग की है। कल सुबह जेडीयू के सांसदों की भी एक मीटिंग होगी। इन मीटिंग से जो डिमांड लिस्ट निकल कर आएगी उस पर bjp कितना तैयार होगी, कितना तैयार नहीं होगी, या bjp से जो बात हुई होगी वो इन सांसदों को बताया जाएगा कि भाई ये हमको मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। ये सारी बातें कल परसों तक क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि इसके बाद 9 जून को पीएम मोदी को शपथ लेनी है। एनडीए में bjp के जो पार्टनर हैं उनमें सबसे ज्यादा डिमांड अभी टीडीपी की होगी, क्योंकि तेलुगु देशम पार्टी के पास bjp के सहयोगी दलों में सबसे ज्यादा 16 सीटें हैं। कल पीएम आवास पर एनडीए नेताओं की जो मीटिंग हुई थी उसमें Chandrababu नायडू प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ठीक बगल में बैठे हुए दिखे थे। इसका सीधा संकेत यह था कि नायडू इस वक्त एनडीए में खुद को नंबर 2 की पोजीशन में देख सकते हैं और इस हिसाब से वो चाहते भी होंगे कि उन्हें सरकार में ठीक ठाक हिस्सेदारी मिले। अब सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक टीडीपी की डिमांड लिस्ट क्या हो सकती है वो आपको बताता हूं। टीडीपी लोकसभा स्पीकर का पोस्ट भी मांग सकती है, ऐसा सूत्र कह रहे हैं, क्योंकि अटल जी की गठबंधन सरकार में टीडीपी के पास लोकसभा स्पीकर की पोस्ट थी। 1998 में टीडीपी के जेएमसी बालयोगी लोकसभा के स्पीकर बने थे और वो 2002 तक लोकसभा के स्पीकर थे। लेकिन लोकसभा स्पीकर का पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है और यह अक्सर उसी पार्टी को मिलता है जिसकी सबसे ज्यादा सीटें होती हैं। ऐसे में यह कहना मुश्किल है कि bjp स्पीकर की पोस्ट पर कोई कॉम्प्रोमाइज करेगी या नहीं। सूत्रों के मुताबिक अगर टीडीपी ने ज्यादा जोर दिया तो bjp डिप्टी स्पीकर की पोस्ट टीडीपी को दे सकती है, लेकिन स्पीकर की पोस्ट दे इसकी गुंजाइश कम दिखती है। यानी स्पीकर का पोस्ट टीडीपी को मिलेगा इस पर बहुत डाउट है। लेकिन इसके अलावा टीडीपी कई मंत्रालय भी चाह रही होगी। सूत्रों के हवाले से जो खबरें छन छन कर आ रही हैं उसके मुताबिक टीडीपी 3 कैबिनेट और 2 राज्य मंत्री के पद की मांग कर सकती है। ट्रांसपोर्ट, शहरी विकास मंत्रालय जैसे वो मंत्रालय मांग सकती है। इलेक्ट्रॉनिक्स और IT मंत्रालय भी टीडीपी मांग कर सकती है। लेकिन टीडीपी को जो मंत्रालय मिल सकते हैं उस पर सूत्र बता रहे हैं कि टीडीपी को हो सकता है नागरिक उड्डयन मंत्रालय मिल जाए या स्टील मंत्रालय उनको ऑफर हो सकता है, क्योंकि टीडीपी के पास नागरिक उड्डयन मंत्रालय पहले भी रह चुका है। इसी तरह से Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू भी अपनी डिमांड लिस्ट बना चुकी होगी या बना रही होगी। Nitish Kumar के पास 12 सांसद हैं और वो बिहार में bjp के इंपॉर्टेंट सहयोगी हैं। बिहार में Nitish Kumar के नेतृत्व में एनडीए की सरकार चल रही है। इस लिहाज से Nitish Kumar bjp के लिए बहुत अहम है, न सिर्फ राज्य में बल्कि केंद्र में भी।
अब सूत्रों के मुताबिक जेडीयू कितने और कौन कौन से मंत्रालय मांग सकती है, इस पर क्या जानकारी आ रही है वो बताता हूं। जेडीयू को एक कैबिनेट और 2 राज्य मंत्री पद चाहिए, ऐसा कहा जा रहा है। इसमें ग्रामीण विकास, रेलवे और कृषि जैसे मंत्रालय मांगे जा सकते हैं। जेडीयू के पास रेल मंत्रालय पहले भी रह चुका है, Nitish Kumar खुद रेल मंत्री रह चुके हैं। लेकिन सूत्रों के मुताबिक जेडीयू को पंचायती राज और ग्रामीण विकास जैसे मंत्रालय मिल सकते हैं। ये सारी बातें अभी सूत्रों के हवाले से हैं। इसी तरह से एनडीए के दूसरे लोग भी चाह रहे होंगे कि मोदी कैबिनेट में उन्हें भी या उनके लोगों को भी जगह मिले और अहम मंत्रालय मिले। इन पार्टनर्स को भी bjp को कुछ ना कुछ तो देना ही पड़ेगा। इनमें चिराग पासवान की एलजेपी है जिनके 5 सांसद हैं, एकनाथ शिंदे की शिवसेना है जिनके 7 सांसद हैं, जीतन राम मांझी हैं जो अपनी पार्टी के इकलौते सांसद हैं, अनुप्रिया पटेल जो मोदी कैबिनेट में 2 बार से मंत्री हैं, जयंत चौधरी जो चुनाव से ठीक पहले एनडीए में आए, पवन कल्याण जिनकी जनसेना पार्टी आंध्र प्रदेश में गठबंधन में है। अब किसको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, कैबिनेट में जगह मिलेगी भी या नहीं मिलेगी, अभी कुछ क्लियर नहीं। आप सोचिए, कुछ सीट आपने नरेंद्र मोदी को कम दी तो अभी जो नरेंद्र मोदी का फोकस था कि कैसे भारत को जो है तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनाना है, वो देखिए कैसे फोकस शिफ्ट होना पड़ रहा है, करना पड़ रहा है कि किसको क्या देना है, इस पर दिमाग लगाना पड़ रहा है। वरना नरेंद्र मोदी अभी ये दिमाग लगा रहे होते कि अब क्या करना है और कैसे जो है देश को एकदम फिफ्थ गियर में लगाना है। सूत्रों के मुताबिक मंत्रालयों के बंटवारे के जिस फॉर्मूले की सबसे ज्यादा बात हो रही है, उस फॉर्मूले के मुताबिक हर 4 सांसद पर एक मंत्रालय मिलने की बात कही जा रही है। यानी जैसे टीडीपी के 16 सांसद हैं तो उनको 4 मंत्रालय मिल सकते हैं, जेडीयू के 12 सांसद हैं तो 3 मंत्रालय मिल सकते हैं, शिवसेना शिंदे के 7 सांसद हैं तो उन्हें 2 मंत्रालयों की उम्मीद होगी, चिराग पासवान के 5 सांसद हैं तो उन्हें कम से कम 1 मंत्रालय की उम्मीद होगी। यानी 4 सांसदों पर 1 मंत्रालय मिलने की बातें कही जा रही हैं। हालांकि bjp यह समझती है कि यह गठबंधन की सरकार है और इसलिए थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज तो करना होगा, लेकिन bjp के सूत्रों के मुताबिक ऐसा नहीं होगा कि हर डिमांड ही मान ली जाएगी। सूत्रों का कहना है कि bjp गठबंधन के नियमों को और गठबंधन के धर्म के तहत काम करेगी। किसी सहयोगी को अतार्किक और अनावश्यक मांग के आगे bjp नहीं झुकेगी, यह bjp मानकर चल रही है। मंत्रालयों के बंटवारे में सहयोगी दलों का पूरा ध्यान रखा जाएगा। अपने सभी सहयोगियों को bjp साथ लेकर चलेगी। अब सवाल है कि कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा तो ऐसे कौन से मंत्रालय हैं जिन पर bjp किसी हाल में कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी? सूत्रों का दावा है कि कुछ मंत्रालय ऐसे हैं जो bjp किसी और पार्टी को नहीं देगी और उनमें वो बड़े मंत्रालय शामिल हैं जो कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी का हिस्सा होते हैं। इनमें कौन कौन से हैं भाई? इसमें एक तो जिस पर bjp कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी जिन मंत्रालयों में, उसमें एक है रक्षा मंत्रालय जो कि अभी राजनाथ सिंह के पास है, वो रक्षा मंत्री, तो इस पर bjp कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी। कहा जा रहा है, सूत्र दावा कर रहे हैं कि रक्षा मंत्री किसी और को नहीं बनाएगी, bjp से ही होगा। इसके अलावा वित्त मंत्रालय, क्योंकि नरेंद्र मोदी का फोकस देश की अर्थव्यवस्था को गति देने पर होता है और वो चाहेंगे कि निर्मला सीतारमन जिस तरह से काम कर रही हैं वो कंटिन्यू करें या कोई bjp का व्यक्ति करे। इसके अलावा गृह मंत्रालय जो कि अभी अमित शाह के पास है, कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी सरकार में, नई सरकार में भी गृह मंत्रालय सहयोगियों को मिलने की गुंजाइश कम है। और चौथा मंत्रालय है विदेश। ये चार ऐसे मंत्रालय हैं जो bjp किसी हाल में कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगी, गठबंधन के साथियों को नहीं देगी, ऐसी खबरें आ रही हैं। इसके अलावा ऐसे मंत्रालय जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन से सीधे जुड़े हैं, जिनमें देश के विकास से जुड़े गरीब, किसान और युवा और महिलाओं से जुड़ी नीतियां बनती हैं, माना जा रहा है कि वो भी bjp अपने पास रखना चाहेगी। जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े मंत्रालय, युवाओं से जुड़े मंत्रालय, किसानों से जुड़े हुए मंत्रालय, ये सारे मंत्रालय जो है वो bjp चाहेगी कि वो अपने पास रखे ताकि नरेंद्र मोदी की जो सोच है, जो विजन है, उसे आगे बढ़ा जा सके। और कहीं मान लीजिए आपने सहयोगी को दिया, वो किस गति से काम कर रहा है नहीं ना पता। bjp को टूरिज्म, सामाजिक न्याय, MSME, skill development, science technology जैसे मंत्रालय सहयोगियों को देने में कोई दिक्कत शायद ही हो। bjp ने अपने सहयोगियों की डील करने की जिम्मेदारी अपने दो बड़े और अनुभवी नेताओं को दी है। इनमें एक नाम अमित शाह का बताया जा रहा है, जो अपने सहयोगियों से बात कर रहे हैं और देख रहे हैं कि भाई किसको क्या मिलना है, किसको क्या दिया जा सकता है। और दूसरा नाम राजनाथ सिंह का है, जो बहुत अनुभवी नेता हैं, और राजनाथ सिंह को भी जिम्मेदारी दी गई है कि भैया आप देखिए, बात कीजिए, किसको क्या देना नहीं देना। आप यह भी देखिए कि एनडीए के सहयोगियों में इस वक्त Chandrababu नायडू और Nitish Kumar अहम प्लेयर्स हैं। इसमें Chandrababu नायडू तो 4 जून से कई बार यह कह चुके हैं कि वो नरेंद्र मोदी के साथ ही रहने वाले हैं, कोई फ्लिप फ्लॉप नहीं होने वाला है। लेकिन सवाल यह है कि क्या Nitish Kumar भी ऐसा करने वाले हैं या नहीं करने वाले हैं। हालांकि अभी यह है कि bjp के वरिष्ठ नेताओं से फिर से वो मुलाकात करेंगे। बताया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी 9 जून को शपथ लेंगे और तब तक Chandrababu नायडू दिल्ली में ही रहेंगे। Chandrababu नायडू 12 जून को आंध्र प्रदेश के सीएम पद की शपथ लेंगे। Chandrababu नायडू तो bjp के साथ सेट है, लेकिन आज जेडीयू ने प्रेशर पॉलिटिक्स शुरू कर दी। जेडीयू ने बिहार के स्पेशल स्टेटस की मांग को दोहरा दिया। साथ ही यह भी कहा गया है जेडीयू के नेता केसी त्यागी की तरफ से कि अग्निवीर स्कीम पर सवाल उठाकर उन्होंने कुछ हलचल पैदा कर दी। एक बार सुनिए जेडीयू के नेता केसी त्यागी क्या कह रहे हैं, फिर आपको बताऊंगा कि कैसे जेडीयू को सेट करने के लिए bjp ने नया दांव चल दिया।
अग्निवीर योजना को लेकर के मतदाताओं के एक हिस्से में नाराजगी रही है। हमारी पार्टी चाहती है कि विस्तार से उन कमियों खामियों को दूर किया जाए जिसको लेकर के जनता ने सवाल उठाए। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते विधि आयोग के अध्यक्ष श्री चौहान को मुख्यमंत्री चिट्ठी लिख चुके हैं। हम इसके विरुद्ध नहीं हैं, लेकिन जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे मुख्यमंत्री हो या डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज हों या डिफरेंट सेक्ट्स हों, उनसे बातचीत करके इसका हल निकाला जाना चाहिए।
जेडीयू नेता के इस बयान से पैदा हुई हलचल को कम करने के लिए bjp नेताओं ने नया दांव खेल दिया। बिहार bjp के नेताओं की तरफ से यह कह दिया गया कि अगले साल बिहार में विधानसभा चुनाव नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा। बिहार में नीतीश कुमार ही एनडीए का चेहरा होंगे। एक बार सुनिए बिहार के डिप्टी सीएम विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी को।
हमारे एनडीए के नेता माननीय नीतीश कुमार जी हैं, तो इसमें जो पिछले दरवाजे से, चोर दरवाजे से घुसना चाहते हैं राजद के लोग, वो भ्रम की वातावरण बनाते हैं, क्योंकि उनको हिम्मत नहीं है।
जेडीयू ने कहा कि 2025 में नीतीश कुमार के नेतृत्व में एनडीए चुनाव में जाएगी।
अरे तो इसमें दिक्कत क्या है? नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में 1996 से भारतीय जनता पार्टी आगे भी रहेगी।
यानी अपने आप में बड़ा दिलचस्प है। देखिए, पॉलिटिक्स में टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। इधर नीतीश कुमार की पार्टी क्या बात कर रही है दिल्ली में, उधर बिहार में उनको यह मैसेज दे दिया गया कि भाई आप ही के नेतृत्व में चलना है। तो bjp के अंदर बहुत सारी चीजें चल रही हैं, वहां आत्ममंथन भी चल रहा है कि क्या हुआ नहीं हुआ।